नमस्कार, आप देख रहे हैं DRV NEWS. DRV NEWS में आप सभी का स्वागत है। मैं मेघा खाड़े। आइए जानते हैं Corona से जुड़ी खास खबर। एशिया की सबसे बड़ी स्लम धारावी एक समय Corona हॉटस्पॉट के नाम से जानी जाती थी, लेकिन अब यहाँ Corona संक्रमित की संख्या कम हो गई है। बुधवार को धारावी में Corona का कोई नया मरीज नहीं मिला है। पिछले तीन दिनों में Corona के सिर्फ तीन ही मरीज मिले हैं। फिलहाल यहाँ 21 एक्टिव मरीज रह गए हैं, जबकि दादर और माहिम में Corona के नए मरीजों की संख्या बढ़ रही है। बता दें कि मुंबई महानगर पालिका के जी नॉर्थ वार्ड के अंतर्गत धारावी, दादर एवं माहिम इलाके आते हैं। दादर और माहिम में पिछले चार पाँच दिनों से Corona के नए मामले बढ़ रहे हैं, जबकि धारावी में बुधवार को कोई मरीज नहीं मिला। गुरुवार को दो मरीज पाए गए थे, जबकि शुक्रवार से रविवार तक तीन-तीन नए मामले सामने आए हैं। इस दौरान दादर और माहिम इलाकों में बुधवार को Corona के नए मरीजों की संख्या 6 और 12 थी। रविवार को यह संक्रमित मरीजों की संख्या बढ़कर 15 तक पहुंच गई है। जी नॉर्थ वार्ड के असिस्टेंट कमिश्नर किरण दिवाकर ने बताया कि धारावी, दादर और माहिम इलाके में रोजाना लगभग 250 से 300 मरीजों की टेस्टिंग की जाती है। दादर रेलवे स्टेशन पर लंबी दूरी की गाड़ियों से रोजाना आने वाले 300 यात्रियों की टेस्टिंग अलग से की जाती है। उन्होंने कहा कि दादर और माहिम में Corona के नए मामले बढ़ रहे हैं। यहाँ टेस्टिंग की संख्या बढ़ाई गई है। लॉकडाउन में मिली ढील की वजह से Corona के मामले बढ़े होंगे। DRV NEWS में बस अभी के लिए इतना ही। इस तरह की खबरें देखने और सुनने के लिए DRV NEWS चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस पे कमेंट, इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए। मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। धन्यवाद।